आज की इस video में हम सीखेंगे चार से पाँच साल के बच्चे के school uniform वाले जैकेट को काटने और सिलने का तरीका। दोस्तों, ये जैकेट आप कुर्ते और शर्ट के साथ में ही पहन सकते हैं, लेकिन उसमें कपड़ा आप अपने पसंद के अनुसार ले लें। तो चलिए कटिंग स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि इस नाप में हमारा कपड़ा कितना लगेगा। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमने कपड़ा लिया है साठ सेंटीमीटर का, जिसमें हमारे जैकेट आराम से निकल जाएगी और साथ में इसके अंदर वाले पल्ले भी आराम से निकल जाएंगे। तो चलिए कटिंग स्टार्ट करते हैं। तो देखिए दोस्तों, कपड़े को आपको इस तरीके से डबल लेयर में बिछा देना है। जिस तरीके से आपकी अरेज रहती है उसी हिसाब से इसे बिछा दें। और इधर हमने फोल्ड वाला हिस्सा रखा है। तो सबसे पहले हमने कपड़े की किनारी वाले हिस्से को मार्क से अलग करना है। तो देखिए दोस्तों, इस तरीके से किनारी वाले हिस्से में एक सीधा मार्क दे देना है। अब ऊपर में हम एक सीधा मार्क और लगाएंगे। यहीं से हमने इसकी लंबाई का नाप रखना है। तो लंबाई हमारे नाप में है साढ़े सोलह इंची, तो साढ़े सत्रह इंची में मार्क लगाएंगे, जिसमें हमारी हाफ इंची ऊपर और हाफ इंची नीचे की मार्जिन दबेगी। अब मार्क लगाएंगे दोस्तों हम तीरे के डाउन का। ये मार्क हम देंगे एक इंची में। अब मार्क लगाएंगे आर्म होल का, तो आर्म होल का मार्क हम देंगे साढ़े पाँच इंची में। अब सभी मार्क को हम सीधा करेंगे। अब देखें दोस्तों, हमने जो भी मार्क लगाने हैं इस मार्क को छोड़कर लगाने हैं। तो ऊपर में हमने पहले यहाँ पर गले का मार्क लगाना है। तो गले का मार्क हम यहाँ पर लगाएंगे तीन इंची में। अब यहाँ पर हमने शोल्डर की चौड़ाई का मार्क लगाना है, जो कि हम लगाएंगे सवा दो इंची में, जिसमें हमारा पौने दो इंची का शोल्डर बनकर तैयार होगा। अब हमने गले के और शोल्डर के मार्क को इस तरीके से क्रॉस मिलाना है डाउन करके। तो ये हमारा शोल्डर का मार्क लग गया है। अब मार्क लगाएंगे दोस्तों हम छाती का। तो छाती का मार्क दोस्तों किस तरीके से लगाना है, तो छाती हमने नापी है बॉडी से, जो कि हमारी आई है इक्कीस इंची। इसका हम यहाँ पर चौथाई भाग लेंगे, जो कि हमारा होगा सवा पाँच इंची। तो सवा पाँच इंची में यहाँ पर मार्क लगाएंगे और उसके बाद में दोस्तों हमने यहाँ पर सवा इंची की लूजिंग ऐड करनी है। तो ये हमारे छाती का मार्क लग गया है। अब देखिए दोस्तों, बहुत से लोग इसे सीधा यहाँ पर कटिंग कर देते हैं और बहुत से लोग कमर में शेप देखकर कटिंग करते हैं। तो दोनों तरीके क्या हम आपको बताएंगे। अगर सीधा कटिंग करना चाहते हैं तो सीधा यहाँ से मार्क लगा दें। अगर कमर में शेप देना चाहते हैं तो दोस्तों किस तरीके से देनी है उसे भी समझ लें। आर्म होल और ये लंबाई के मार्क को हम इस तरीके से नापेंगे और यहाँ पर मिडिल में एक मार्क लगाएंगे, तो इस तरीके से। अब इस मार्क को भी हम सीधा करेंगे। अब यहाँ पर दोस्तों हमने छाती के मार्क को नापना है इस मार्क तक का।
तो ये हमारा आ रहा है साढ़े छः से एक पॉइंट ज़्यादा। तो यहाँ पर हम कमर में हाफ इंची से कम करेंगे, तो ये हम छः इंची एक पॉइंट में यहाँ पर मार्क लगाएंगे। तो कमर का मार्क हमारा लग गया है। अब मार्क लगाएंगे दोस्तों हम हिप का। तो हिप हमने नापी है बॉडी से बाईस इंची, तो इसका हम चौथा हिस्सा लेंगे जो कि हमारा होगा साढ़े पाँच इंची। तो इस मार्क से साढ़े पाँच इंची मार्क लगाएंगे और उसके बाद में यहाँ पर भी सवा इंची लूजिंग ऐड करनी है। तो हिप का मार्क भी हमारा लग गया है। अब सभी मार्क को हमने स्केल से मिला देना है। तो तीरे वाले मार्क को और आर्म होल वाले मार्क को स्केल से इस तरीके से मिलाएंगे और यहाँ पर हमने आर्म होल की गोलाई इस तरीके से दे देनी है। अब छाती, कमर और हिप के मार्क को स्केल से इस तरीके से मिला देंगे। तो दोस्तों यहाँ पर हमने सभी मार्क को मिला दिया है। अब ऊपर में हमने यहाँ पर गले का मार्क लगाना है। तो गले की लंबाई हमने यहाँ पर रखनी है सात इंची, तो सात इंची मार्क लगाएंगे। अब इस मार्क को ऊपर वाले मार्क के पास में जहाँ पर हमने तीन इंची का मार्क गले की चौड़ाई का लगाया है वहाँ पर लाकर इस तरीके से मिलाएंगे। तो ये हमारे गले का ही मार्क लग गया है। अब हमने नीचे की तरफ भी शेप की जैकेट की कटिंग करनी है, तो उसके लिए हमने यहाँ पर तीन इंची का मार्क इस मार्क से लगाएंगे और इस तरफ हमने इस मार्क से दो इंची का मार्क लगाएंगे और इस तरफ हमने पौने दो इंची का मार्क लगाना है। अब हमने यहाँ पर भी शेप दे देनी है जैकेट की। तो इस तरीके से हल्की सी गोलाई देते हुए यहाँ पर तीन इंच के मार्क को मिलाएंगे। इसी तरीके से हमने दूसरी तरफ भी इसे गोलाई में इस तरीके से मिला देना है। तो दोस्तों ये हमारे नीचे में भी शेप की जैकेट का भी मार्क लग गया है। अब हम इसकी कटिंग करेंगे। तो ऊपर में हमने तीरे वाले मार्क के पास में इस तरीके से इसकी कटिंग कर लेनी है। फिर हमने आर्म होल के मार्क के पास में कटिंग करनी है और साइड में हमने यहाँ पर हाफ इंच की मार्जिन रख कर इसकी कटिंग कर देनी है और इस तरफ हमने इस मार्क से भी शेप की कटिंग कर देनी है। अब हमने गले की भी कटिंग कर लेनी है इस तरीके से और साइड में हमने यहाँ पर मार्क से इसकी कटिंग कर देनी है सामने की तरफ। तो दोस्तों यहाँ पर हमने जैकेट का सामने का पल्ला निकाल लिया है। अब निकालेंगे हम पीछे का पल्ला। ये काफ़ी कपड़ा बचा दोस्तों, इसे हमने इस तरीके से फोल्ड कर देना है और ये फोल्ड हमने किस हिसाब से करना है दोस्तों इसे भी समझ लें। तो यहाँ पर दोस्तों आपको जैकेट को पौन इंची सामने की तरफ मार्क लगाना है, क्योंकि यहाँ पर हमारा पौन इंची का दबाव जाएगा बटन लगाने समय में, तो पौन इंची का हम यहाँ पर मार्क लगाएंगे। अब इस मार्क को हम सीधा करेंगे ताकि आपको अच्छी तरीके से समझ में आ सके। अब इस मार्क को हमने इस फोल्ड वाले हिस्से के ऊपर में इस तरीके से रखना है। तो देखिए दोस्तों पौन इंची हमने पीछे पल्ले को चौड़ाई में कम कटिंग करना रहता है, तो इस तरीके से आपको पल्ले को बैठा लेना है। अब हमने ऊपर की तरफ तीरे के पास में आना है और एक इंची का मार्क लगाना है।
जिस शेप में हमारा सामने की शोल्डर का मार्क है उसी शेप का हम यहाँ पर मार्क लगाएंगे। अब इस मार्क को हम सीधा करेंगे। अब हमने तीरे के मार्क के पास में स्केल को हल्का सा क्रॉस करना इस तरीके से और मार्क लगाना है। अब हमने यहाँ पर आर्म होल के पास में हाफ इंच का एक मार्क और लगाना है। अब इसे हमने इस तरीके से गोलाई में मिला देना है। तो दोस्तों ये हमारे पीछे पल्ले का आर्म होल का मार्क लग गया है। अब मार्क लगाएंगे दोस्तों हम पीछे के गले का। तो उसके लिए हमने सामने पल्ले के हिसाब से गले की जितनी चौड़ाई रखी है उस हिसाब से यहाँ पर मार्क लगाएंगे और उसके बाद में एक इंची से डीप देंगे। अगर आप थोड़ा सा डीप अपने हिसाब से बढ़ाना चाहते हैं तो यहाँ पर बढ़ा भी सकते हैं। तो चलिए हम थोड़ा सा बढ़ा कर आपको दिखा भी देते हैं। तो यहाँ पर हमने हाफ इंची और इसे डीप करेंगे और उसके बाद में यहाँ पर गोलाई दे देंगे। तो दोस्तों ये हमारे पीछे गले का भी मार्क लग गया है। अब इसी मार्क से हमने इसकी कटिंग कर देनी है। पहले गले की कटिंग करेंगे इस तरीके से, फिर शोल्डर की कटिंग करेंगे यानी कि तीरे की, फिर आर्म होल की कटिंग करेंगे और फिर हमने साइड की कटिंग यहाँ तक की करनी है। तो देख रहे होंगे दोस्तों यहाँ तक हम मार्क लगा कर भी आपको दिखा देते हैं। यहाँ तक कि हमने साइड की कटिंग करनी है और उसके बाद में स्केल से एक मार्क और लगाना है। तो एक इंच का एक मार्क और लगाएंगे और इसे कट कर लेंगे। दोस्तों यहाँ पर हमने पीछे पल्ले की कटिंग कर ली है। अब हमने सामने पल्ले की डबल लेयर में कटिंग करनी है। तो ये हमारे पास में कपड़ा बचा है, इसे हमने डबल लेयर में इस तरीके से बिछाना है और उसके बाद में सामने पल्ले के हिसाब से ही इसकी कटिंग कर देनी है। एकदम इसके बराबर में कटिंग करनी है। अब हमने बैक पार्ट की आधी दूर की कटिंग करनी है, जो कि हमारे आर्म होल से दो से तीन इंची नीचे तक की रहेगी। तो देखिए दोस्तों इस तरीके से हमने यहाँ पर इसे निकाल देना है। अब हम इसकी सिलाई करके आपको दिखाते हैं कि इसकी सिलाई हमने किस तरीके से करनी है। तो सबसे पहले दोस्तों हमने सामने पल्ले की सिलाई करनी है। तो पहले हम इसके उल्टे सीधे का मार्क लगाएंगे इस तरीके से अस्तर के। ये हमारा अस्तर है दोस्तों। अब इसके ऊपर में हमने मेन पल्ले को इस तरीके से बैठाना है। तो देख रहे होंगे दोस्तों इस तरीके से आपको बैठाना है। तो दोनों पल्लों में हमने इसे इस तरीके से बैठा देना है। अब यहाँ पर दोस्तों हमने आर्म होल के पास में एक पॉइंट की सिलाई देनी है इस तरीके से गोलाई में। इसी तरीके से दोस्तों हमने गले के पास में भी एक पॉइंट की सिलाई देनी है इस तरीके से। तो ये सिलाई हम नीचे तक की देंगे जहाँ पर हमारा भी कट है। तो भी कट के पास में भी हमने इसी तरीके से सिलाई देनी है। जैसे हम मार्क लगा कर आपको दिखा रहे हैं बस इसी तरीके से हमारी ये सिलाई होगी। तो दोनों पल्लों में हमने इसी तरीके से सिलाई देनी है। तो चलिए मशीन में जाकर सिलाई करके आपको दिखाते हैं। तो देखिए दोस्तों मशीन में आ गए हैं और यहाँ पर हमारे दोनों पल्ले ले लिए हैं। तो नीचे में हमने अस्तर को बैठा दिया है। तो सबसे पहले हमने यहाँ पर आर्म होल की सिलाई करनी है इस तरीके से।
फिर हम गले के पास में इसकी सिलाई करेंगे और इसे नीचे तक कर ले जाएंगे। तो देखिए दोस्तों, ये एकदम शेप के हिसाब से आपको सिलाई करनी है। तो एक पॉइंट की मार्जिन रख कर ही ये सिलाई देनी है, ताकि जब हम इसे पलटे तो इसकी फिनिशिंग अच्छी आए। तो इस तरीके से हमने यहाँ पर सिलाई दे दी है और जहाँ पर कोना है दोस्तों वहाँ पर आप छोटे-छोटे कट दे दें, ताकि जब आप इसे पलटें तो वहाँ पर फिनिशिंग अच्छी आए। अब आर्म होल के पास में भी गुलाई में छोटे-छोटे कट दे देंगे। अब हम इसे इस तरीके से अंदर की तरफ पलट लेंगे और जहाँ पर हमारा कोना निकला हुआ है वहाँ कैंची से अच्छी तरीके से कोने को निकाल लेंगे। अब यहाँ पर आर्म होल और गले को अच्छी तरीके से बैठा देंगे और नीचे में जहाँ भी कट है वहाँ पर भी अच्छी तरीके से बैठाकर इसके टॉप में सिलाई दे देंगे। तो सीधी की तरफ ही हमने ये सिलाई देनी है। तो दोस्तों यहाँ पर हमने एक पल्ले में सिलाई दे दी है। बस इसी तरीके से आप दूसरे पल्ले में भी इसकी सिलाई दे दें। तो दोस्तों दोनों पल्लों में हमने सिलाई दे दी है। आप तैयार करेंगे दोस्तों हम पीछे का पल्ला। तो ये हमारा पीछे वाला का अस्तर हो गया जो कि हमने ऊपर में बैठाया है। तो इसे पहले हमने इस तरीके से लेना है और यहाँ पर दोस्तों हमने इसे उल्टे की तरफ इस तरीके से रख कर फोल्ड करना है। तो देख रहे होंगे दोस्तों हाफ इंची का हमने इसे फोल्ड करना है। फिर हमने हाफ इंची का फोल्ड बनाकर इसमें सिलाई दे देनी है। तो दोस्तों यहाँ पर हमने पीछे पल्ले का अस्तर की सिलाई कर ली है। अब हमने पीछे पल्ला लेना है और यहाँ पर उल्टे सीधे का मार्क लगा देना है और इसे सीधे की तरफ इस तरीके से पलट लेना है। अब हमने दोनों सामने पल्ले जिसमें हमने सिलाई दी थी उसे भी लेना है और इसके भी उल्टे सीधे का मार्क यहाँ पर दे देंगे और इसे हमने पीछे पल्ले के सीधे वाले भाग में इस तरीके से बैठाना है। तो ऊपर की तरफ हमारा यहाँ पर उल्टा है तो क्रॉस मार्क हमने इस तरीके से दोनों पल्लों में दे दिए हैं, यानी कि सामने पल्ले में।
तो शोल्डर को हमने इस तरीके से बैठाना है।
कि गले के पास में जो हमारा शोल्डर है वहाँ से हमने तीन पॉइंट की मार्जिन छोड़ कर ये सिलाई देनी है। इसी तरीके से दोस्तों आपको शोल्डर के दूसरी तरफ भी तीन पॉइंट की मार्जिन छोड़ कर ये सिलाई देनी है। अब हमने पीछे पल्ले वाले अस्तर को लेना है और इसके उल्टे सीधे का मार्क लगाना है। तो इसे भी हमने उल्टे की तरफ ही रखना है इस तरीके से, और यहाँ पर अच्छी तरीके से बैठा कर दोस्तों हमने इसके शोल्डर की सिलाई देनी है। तो देखिए दोस्तों इस तरीके से हमने यहाँ पर शोल्डर की सिलाई दे देनी है। तो पहले हमने शोल्डर की सिलाई करनी है और उसके बाद में हम यहाँ पर गले की सिलाई करेंगे, फिर हम शोल्डर की यहाँ पर सिलाई कर देंगे।
तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमारे शोल्डर की सिलाई हो गई है और जहाँ पर हमारी गोलाई है वहाँ पर हम पर छोटे छोटे कट दे देंगे, जिससे हमें इसे पलटने में दिक्कत ना हो। अब सिलाई करेंगे दोस्तों हम आर्म होल की। तो उसके लिए हमने अस्तर वाले कपड़े को इस तरीके से बैठाना है और आर्म होल में सिलाई देनी है। तो चाहे दोस्तों ये सिलाई आप एक साथ भी दे सकते हैं, लेकिन हमने शोल्डर की और गले की सिलाई इसलिए पहले कर ली है ताकि आपको बैलेंस लेने में दिक्कत ना हो और सिलाई अच्छी तरीके से हो जाए। इसी तरीके से दोस्तों हमने दूसरी तरफ आर्म होल की भी सिलाई करनी है कि सामने वाला पल्ला का जो आर्म होल है उसे अलग करके ही कर ये सिलाई देंगे। तो देखिए दोस्तों, इस तरीके से हमने मिला कर ये सिलाई दे देनी है। तो दोस्तों इस तरीके से हमने यहाँ पर सिलाई दे दी है। एक बार आप अच्छी तरीके से देख ले दोस्तों किस तरीके से हमने सिलाई दी है। और यहाँ पर दोस्तों हमारे ये दोनों पल्ले हो गए सामने के। अब यहाँ पर हमने आर्म होल के पास में छोटे-छोटे कट देने हैं ताकि इसे पलटने में दिक्कत ना हो। इसी तरीके से दूसरी तरफ भी कट दे देंगे। अब हमने इसे इस तरीके से पलट लेना है और नाखून से इसे दोस्तों हमने सिलाई को बैठा देना है इस तरीके से। दोस्तों यहाँ पर हमने नाखून से इसे अच्छे तरीके से बैठा दिया है। अब इसके आर्म होल से सिलाई स्टार्ट करेंगे, फिर हम तीरे में सिलाई देंगे, फिर हम गले में सिलाई देंगे और उसके बाद में दूसरे तीरे में सिलाई देते हुए आर्म होल से इसे निकाल देंगे। तो दोस्तों यहाँ पर हमने गले की और तीरे की सिलाई कर ली है। अब हमने पल्ले को इस तरीके से सीधे की तरफ बैठा देना है। तो देखिए दोस्तों, इस तरीके से जैकेट को आपको बैठा देना है। अब साइड में हमने इसे अच्छी तरीके से मिलाकर पीछे पल्ला हमारा कितना बढ़ रहा है वहाँ पर हम मार्क लगाएंगे। तो देखिए दोस्तों, इस तरीके से आप मार्क लगा दें और उसके हिसाब से कट दे दें। अब पीछे पल्ले को हमने इसी मार्क के हिसाब से फोल्ड करना है। तो देखिए दोस्तों, एक इंची के हमने मार्जिन दी है तो एक इंची हम इसे फोल्ड करेंगे, फिर हम हाफ इंच के एक फोल्ड और बनाएंगे और इसमें सिलाई देंगे। तो यहाँ पर हमारी पीछे पल्ले की भी सिलाई हो गई है। अब हमने जैकेट को उल्टे की तरफ इस तरीके से रखना है और इसकी साइड की सिलाई करनी है। तो साइड में हमने हाफ इंच की मार्जिन रख कर ये सिलाई देनी है इस तरीके से। इसी तरीके से दोस्तों आपको दूसरी तरफ भी हाफ इंच की मार्जिन रखकर सिलाई दे देनी है। तो दोस्तों यहाँ पर हमारी जैकेट बनकर तैयार हो गई है। एक बार हम आपको अच्छी तरीके से दिखा देते हैं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमारी जैकेट बन गई है। अब हम इसमें लगाएंगे बटन। के लिए हमने यहाँ पर पहले कांच कटिंग करने हैं, तो उसके लिए हमने यहाँ पर इसकी लंबाई नाप लेनी है। तो देखिए दोस्तों, साढ़े आठ इंची हमारी लंबाई आ रही है।
तो एक इंची नीचे छोड़कर हम नापेंगे तो ये हमारी साढ़े सात इंची होगी। तो ढाई ढाई इंची करके हम यहाँ पर मार्क लगा देंगे इस तरीके से। तो देखिए दोस्तों, तीन बटन हमने सामने की तरफ लगाने हैं, तो तीन मार्क हमने लगा दिए हैं। अब इसके हिसाब से हम यहाँ पर काज कर कर बटन लगा देंगे। तो दोस्तों ये जैकेट बनाने का तरीका आपको कैसा लगा ये हमें ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.